Abhira के बारे में बात करते करते रो पड़ी samridhi shukla. अपने Scene को लेकर हुई काफ़ी ज़्यादा इमोशनल। सेट पर दिखा samridhi shukla का अलग ही अंदाज। हेलो, आप देख रहे हैं First India Telly, मैं हूं आपके साथ रजनी दुबे। टीवी शो ये रिश्ता क्या कहलाता में है, इन दिनों काफ़ी इमोशनल Scene चल रहा है, वो भी सिर्फ और सिर्फ Abhira के साथ। जी हाँ, Abhira को जिस तरह से ट्रीट किया जा रहा है, जिस तरह से दादी साहब उसे टॉर्चर कर रही हैं, Abhira हर बात पर रोती नजर आ रही है। और अब तो Abhira हो चुकी है बेसहारा, क्योंकि दादी साहब ने उसे दिखा दिया है घर से बाहर का रास्ता। लेकिन अब इस ट्रैक को लेकर samridhi shukla से जब पूछा गया तो वो काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो गई और Abhira के इस Scene को लेकर उनकी आंखों में आंसू आ गए। तो चलिए आपको बताते हैं क्या कुछ कहा samridhi shukla ने। ये रिश्ता क्या कहलाता है कि लेटेस्ट एपिसोड में दिखाया गया कि Abhira की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है, वो काफ़ी ज़्यादा इमोशनल है क्योंकि उसे घर से बाहर निकाल दिया गया है और वो पोद्दार हाउस से अलग हो चुकी है। Abhira ने अपना सब कुछ खो दिया है। अब इन्हीं सारी चीज़ों पर samridhi shukla ने रिएक्ट किया है। अब एक इंटरव्यू में samridhi shukla ने कहा है कि Abhira अरमान के माता-पिता को अपने माता-पिता की तरह मानती है और उसके परिवार से प्यार करती है। Abhira का इस दुनिया में कोई नहीं है। ऐसे में जब उसे इतना बड़ा परिवार मिला तो उसे लगा कि वो उसका परिवार है। तलाक देना उसके लिए बहुत बड़ी बात थी क्योंकि उसके पास खोने के लिए बहुत कुछ था, लेकिन पोद्दार परिवार के लिए बस एक साधारण सी लड़की जो उनके घर से जा रही है। ऐसे में जो सोशल मीडिया यूजर्स हैं वो samridhi shukla की काफ़ी ज़्यादा तारीफ कर रहे हैं। उनका कहना है कि समृद्धि ने अनीता मैम की तारीफ की, लेकिन यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अनीता यानी कि दादी सा और Abhira यानी कि samridhi shukla का शो में बिल्कुल नहीं जमती है। दोनों में 36 का आंकड़ा है। दादी सा बहुत ज़्यादा नफरत करती हैं Abhira से, लेकिन अगर सेट की बात करें तो दोनों में काफ़ी अच्छी बॉन्डिंग नज़र आती है। और अनीता राज ने ही कहा था जब भी वो Scene शूट करती हैं उससे पहले वो samridhi shukla से माफ़ी मांग लेती हैं, क्योंकि जब Scene आता है तो उसमें उन्हें काफ़ी डांटना फटकारना रहता है Abhira को। ऐसे में वो पहले से समृद्धि से माफ़ी मांग लेती हैं। अब Abhira को इस तरह से रोता देख जो फैंस हैं उनके आंखों में भी आंसू आ गए हैं और इस ट्रैक को लेकर वो मेकर्स को काफ़ी ज़्यादा ट्रोल भी कर रहे हैं। लेकिन Abhira तो Abhira है, यानी कि samridhi shukla जब Scene में नहीं होती हैं तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा मस्ती करते नजर आती हैं सेट पर। अब देख ही लीजिए इस वीडियो में किस तरह से वो सेट पर पहुंच जाती हैं रिक्शा में सवार होकर और कहती हैं ये Abhira का रिक्शा कहलाता है। ऐसे में रिश्ता क्या कहलाता है कि सेट पर samridhi shukla की सबसे जमती है, लेकिन Scene में जिस तरह से Abhira यानी कि samridhi shukla रो रही हैं उस Scene को लेकर समृद्धि भी काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो गई और इस बारे में बात करते हुए उनकी आंखों में भी आंसू भर गए। वेल, इस पर आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करके जरूर बताएं। चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।